कोरोना इतिहास के पन्नों से। सदी की सबसे घातक बीमारी कोरोना अथवा कोविड 19 आज और आगे भी यादों में झुरझुरी पैदा करता रहेगा। जाहिर है, इस काल से हमें सबक लेने की जरूरत है। इसलिए जरूरी यह भी है कि हम इतिहास के पन्नों से मुंह न मोड़े। अभी हम जानेंगे कोरोना जैसी घातक बीमारियां कब कब मानव समाज को आहत करती रही हैं। झारखंड की राजधानी रांची स्थित राजेन्द्र इन्स्टिच्युट ऑफ मेडिकल साइन्सेज से सेवानिवृत्त प्रोफेसर व विभागाध्यक्ष डॉक्टर करूणा झा ने अपने इस आलेख को इतिहास के पन्नों से चुन चुनकर एकत्र किया है। इस आई ओपनर लेख को हम कंप्यूटर जनित महिला आवाज में यहाँ पेश कर रहे हैं। तो आइए सुनते हैं।
श्वास संक्रमण जनित महामारियों का इतिहास। मानव स्वभाव और सभ्यता के अंतर्निहित व्यक्तिगत और सामुदायिक उद्देश्य हैं जीवन को अच्छे स्वास्थ्य से भरपूर और ज्यादा से ज्यादा लंबा बनाना, साथ ही अपनी प्रजाति की संख्या बढ़ाना। बीमारियां इन दोनों उद्देश्यों के पूरा होने में बाधक होती है। समाजों और देशों के अन्य अवयवों यथा आर्थिक विकास, सामाजिक आर्थिक समता, शिक्षा, हुनर, सामाजिक शांति, सक्षम शासन व्यवस्था भी इन दो उद्देश्यों की प्राप्ति में कारक है। स्वास्थ्य और बीमारियों सहित ये सारे कारक एक दूसरे की प्राप्ति में कारण और परिणाम के रूप में काम करते हैं। इसलिए इन सभी अवयवों के अलग अलग तथा सामूहिक अध्ययन दोनों की जरूरत है। जब से मानव जीवन धरती पर आया है, संभवतः उसी समय से संक्रामक बीमारियां होती रही है। इस लेख में हम केवल श्वास से फैलने वाली संक्रामक महामारियों की चर्चा करेंगे। इन बीमारियों को सामूहिक रूप से इन्फ्लुएंजा या फ्लू कहा जाता है। हम भी उनका इसी नाम से उल्लेख करेंगे। वैदिक काल में भी गंभीर श्वास की तकलीफों का वर्णन पाया गया। ईसा पूर्व 400 वर्ष पहले हिप्पोक्रेटस के द्वारा लिखे गए रोगों के वर्णन में इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियों का उल्लेख पाया गया है। ग्यारहवीं सदी तक के लंबे अंतराल में ऐसी बीमारियों का सिलसिलेवार लिखित प्रमाण नहीं मिल पाया। बारहवीं सदी में यूरोप के अलग अलग हिस्से में फ्लू जैसी संक्रामक बीमारियों का उल्लेख पहली बार मिला है, जो साल दो साल में संक्रामक रूप से फैला करती पर महामारी का रूप नहीं लेती थी। चौदहवीं सदी में तेरह सौ छियासी सत्तासी में पूर्वी यूरोप में यह संक्रमण ज्यादा व्यापक रूप से फैला, जिसमें बुजुर्ग और कमजोर लोग काफी बड़ी संख्या में इसके शिकार हुए। इटली में पहली बार ऐसे संक्रमण के लिए इन्फ्लुएंजा शब्द का इस्तेमाल किया गया। पंद्रहवीं सदी में पूरे फ्रांस में कई बार इनके संक्रमण का दौर आया, जिसमें कमजोर और बुजुर्गों के अलावा गर्भवती महिलाओं का गर्भपात हो जाने का उल्लेख है। सोलहवीं सदी के आरंभ में फैली इन्फ्लुएंजा ने महामारी का रूप ले लिया और पूरे एशिया से लेकर टर्की ऑटोमान साम्राज्य होते हुए उत्तरी अफ्रीका और बाद में पूरे यूरोप और अमेरिका को संक्रमित कर दिया। इसमें बुजुर्ग बीमारों के अलावा छोटे बच्चों के मरने की संख्या भी काफी थी। काफी बड़ी संख्या में गर्भवती महिलाएं भी इसके चपेट में आईं।
इसके 50 वर्ष बाद पंद्रह सौ सत्तावन अट्ठावन में फैले फ्लू की महामारी के विस्तृत लिखित प्रमाण मौजूद हैं। यह संक्रमण काफी व्यापक, घातक और तेजी से एशिया से शुरू होकर पूरे अमेरिका में फैल गया। पुनः 1580 का फ्लू संक्रमण एशिया से शुरू होकर अफ्रीका और यूरोप में फैला, जिसमें सिर्फ रोम में 8000 मौतें हुई और स्पेन के कई शहर लगभग समाप्त हो गए थे। सत्रहवीं सदी में भी कई बार संक्रमण हुए। अठारहवीं सदी में इन्फ्लुएंजा की दो महामारियां उल्लेखनीय हैं, जिनके लिखित दस्तावेज हैं। पहला संक्रमण सत्रह सौ इकसठ की गर्मी में अमेरिका से शुरू हुआ, यूरोप में फैलता हुआ सत्रह सौ बासठ तक पूरे विश्व में फैल गया। उस समय पहली बार सभी पश्चिमी देशों के वैज्ञानिकों, शोधकर्मियों और चिकित्सकों ने मिलकर संक्रमण का व्यापक अध्ययन किया और आपस में संवाद स्थापित किए, जर्नल्स में अपने अनुभव, अवलोकन और शोध साझा किए। इस अध्ययन के आधार पर ही इन्फ्लुएंजा जैसे संक्रमण के बारे में गहन जांच कर इसके कारक, कारण साथ ही इससे बचाव, रोकथाम और इलाज के लिए चिकित्सा विज्ञान की एक नई शाखा रोग विज्ञान यानी एपिडेमियोलॉजी की स्थापना पर निर्णय हुआ। फ्लू का दूसरा संक्रमण सत्रह सौ अस्सी बयासी में हुआ, वह भी काफी तेज था, जो दक्षिणी पूर्वी एशिया से शुरू होकर रूस होते हुए पूरे यूरोप में फैल गया। उन्नीसवीं सदी यानी 1830-33 के फ्लू ने एक विश्वव्यापी महामारी का रूप ले लिया। यह जाड़े के मौसम में चीन से शुरू होकर समुद्र मार्ग से फिलीपींस, भारत, इंडोनेशिया, रूस होते हुए यूरोप में फैल गया और जल्द ही अमेरिका को भी चपेट में ले लिया। उसमें दुनिया की 25% जनसंख्या संक्रमित हो गई, पर अच्छी बात यह थी कि इसमें मृत्यु दर कम थी। 19वीं शताब्दी में यूरोप के दो महान वैज्ञानिकों 1822 से अठारह सौ पंचानवे के दौरान लुई पास्टर और 1843 से 1910 के दौरान रॉबर्ट कॉक के शोधों ने बीमारियों के रोगाणु सिद्धांत यानी जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज की स्थापना की। उन्होंने तथा कुछ अन्य वैज्ञानिकों ने अनेकों बीमारियों के कारक रोगाणुओं की खोज इस जीवाणु विज्ञान के स्वर्णिम काल में की। उनके द्वारा स्थापित सिद्धांत के बाद महामारियों के कारक रोगाणुओं की पहचान के साथ ही उनके रोकथाम के तरीके तेजी से विकसित हुए। अठारह सौ बेरासी में पहली बार फ्लू को विषाणु यानी वायरस जनित संक्रामक रोग की पहचान मिली। 1878 में पहली बार इटली में तेजी से फैले फ्लू संक्रमण का पक्षियों से होने वाली कड़ी पर गौर किया और इसे एवियन फ्लू या फाउल प्लेग का नाम दिया गया। 19वीं सदी में पक्षियों के द्वारा होने वाली ऐसी ही दो व्यापक महामारियों के दस्तावेज उपलब्ध है। अठारह सौ नवासी से बानवे तक फैला संक्रमण रूस के सेंट पीटर्सबर्ग से शुरू होकर यूरोप और अमेरिका के विभिन्न देशों के 408 अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों में फैल गया। 70 दिनों में यह पूरे विश्व में फैल गया था। इसके बाद पुनः दुनिया के चिकित्सा वैज्ञानिक और शोधकर्ताओं ने मिलकर इस पर विशेष अध्ययन किया। 1901 में लंबे शोध के बाद इन्फ्लुएंजा के विषाणु यानी वायरस का पता चल गया। 1918 से 1920 के दौरान एच वन एन वन नाम के विषाणु का संक्रमण हुआ, जो अब तक के मानव इतिहास की सबसे घातक महामारी माना गया है।
यह अत्यंत तेजी से पूरी दुनिया में फैल गया। इससे दुनिया भर में 50 करोड़ से ज्यादा लोग संक्रमित हुए और 10 करोड़ से ज्यादा लोग मर गए। इसे अब तक के मानव इतिहास का सबसे बड़ा मेडिकल विध्वंस कहा गया है। 1918 के फरवरी से 1920 के अप्रैल से मई तक के दौरान इसका संक्रमण चार लहरों में आता जाता रहा और इसने पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया था। संक्रमण की प्रत्येक लहर पिछली वाली लहरों से ज्यादा घातक थी। इस संक्रमण की शुरुआत संभवतः अमेरिका के न्यूयॉर्क, कैंसास, यूरोप में फ्रांस, जर्मनी और इंग्लैंड में हुई, परंतु तब चल रहे प्रथम विश्वयुद्ध की वजह से इन देशों ने इस बीमारी को अनदेखा कर दिया। इसकी सूचना युद्ध से मुक्त देश स्पेन के अखबारों ने विस्तार में दुनिया के सामने रखा और अपने राजा अल्फोंसो तेरह के फ्लू से गंभीर रूप से पीड़ित होने की खबर भी फैला दी। नतीजतन इस H one N one flu महामारी का नामकरण ही स्पेनिश फ्लू हो गया, जबकि पूरा विश्व ही दो वर्ष तीन महीने तक इससे संक्रमित रहा। हिंदुस्तान में स्पेनिश फ्लू या 1918 फ्लू ज्यादा ही घातक रूप में आया। जून 1918 में विश्वयुद्ध के दौरान पानी मार्ग से आने जाने वाले सैनिकों, हथियारों, रसद आदि को लाने ले जाने वाले जहाजों के द्वारा संक्रमण का पहला पड़ाव बंबई हो गया। यहाँ यह संक्रमण आग की तरह फैला कि इसका नाम ही बंबई फ्लू पड़ गया। अगस्त 1918 तक यह पूरे अविभाजित हिंदुस्तान में तेजी से फैल चुका था। इसके संक्रमण की गति जितनी तेज थी, मृत्युदर भी उतनी ही अधिक थी। मात्र अविभाजित हिंदुस्तान में स्पेनिश फ्लू से मरने वालों की संख्या 1.7 करोड़ से अधिक थी, जो यहाँ की जनसंख्या का 5% थी। यह मृत्युदर बहुत ही विकराल थी। इसमें बूढ़े, कमजोरों के अलावा 20-40 वर्ष के लोग और विशेषतः महिलाओं की संख्या अधिक थी। उस वर्ष मानसून की बारिश बहुत कम होने की वजह से संक्रमण का प्रकोप और नतीजे और भी गंभीर हो गए। पूरे देश में अकाल पड़ जाने से भूखमरी, कुपोषण, कमजोरी और साथ ही संक्रमण बीमारी के कारण स्थिति बद से बदतर हो गई। पहली बार 1911 से 1921 के दशक में ब्रिटिश शासित भारत में जनसंख्या वृद्धि घटकर 1.2% हो गई। कहते हैं उस समय हिंदुस्तान की सभी प्रमुख नदियां मानव लाशों से पट गई थी। महात्मा गांधी भी बीमारों की तीमारदारी करते हुए स्पेनिश फ्लू से ग्रसित हो गए थे। 1931 में अमेरिकी विषाणु रोग विशेषज्ञों ने सुअरों में पाए जाने वाले फ्लू विषाणु को खोज निकाला। 1933 में ब्रिटिश वैज्ञानिकों ने मनुष्यों में होने वाले फ्लू विषाणु की गहन पहचान कर ली। 1936 में सोवियत वैज्ञानिकों ने फ्लू विषाणु के विरुद्ध असरदार टीके का इजाद कर लिया।
1946 में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने जन स्वास्थ्य और फ्लू से सुरक्षा के हेतु Centre for Disease Control and Prevention यानी सीडीसी की स्थापना की। इसका काम अमेरिका के साथ ही पूरे विश्व में फ्लू तथा अन्य महामारियों के पूर्वानुमान करना, उनकी रोकथाम और उनसे सुरक्षा के लिए शोधकार्य करना तथा योजनाएं बनाना था। छह वर्ष पहले तक यह संस्था ज्यादा बड़ी, संपूर्ण संसाधन पोषित और सशक्त थी। कई महामारियों को बिल्कुल शुरुआत में ही रोक लेने का श्रेय सीडीसी को दिया जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में विश्व मेडिकल एसोसिएशन यानी डब्ल्यूएमए ने सीडीसी के तर्ज पर ही विभिन्न देशों के लिए फ्लू संक्रमण के रोकथाम के लिए योजनाएं बनाने और सरकारों को आगाह करने के लिए International Federation of Free Professional Medical Associations बनाया, जो फ्लू के टीकाकरण यानी इन्फ्लुएंजा इम्यूनाइजेशन के लिए मुहिम चलाता रहा है। उन्नीस सौ सैंतालीस में ही इन्फ्लुएंजा बी विषाणु के विरुद्ध बाइवेलेंट टीके का इजाद कर लिया गया। उन्नीस सौ अड़तालीस में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई। उन्नीस सौ बावन में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा Global Influenza Surveillance and Response System यानी जी I S R S की स्थापना की गई। यह फ्लू विषाणु पर शोध, इसके विरुद्ध टीके बनाने और विषाणु रोधी दवाओं पर शोध के साथ ही भविष्य में फिर से उभरने या होने वाले महामारियों का पूर्वानुमान लगाने और इसके रोकथाम के उपायों पर कार्यरत है। उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में फैले एशियन फ्लू ने चीन के गुइझाओ प्रांत से शुरू होकर पूरे चीन में फैलते हुए पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया था। यह इन्फ्लुएंजा ए विषाणु के प्रकार या कहें सबटाइप एच दो एन दो के द्वारा हुआ। यह बीसवीं सदी में ही हुए स्पेनिश फ्लू के बाद दूसरी सबसे घातक फ्लू महामारी थी, जिसमें 40 लाख से ज्यादा लोग मर गए। उन्नीस सौ उनसठ में पक्षियों के माध्यम से इन्फ्लुएंजा ए विषाणु के प्रकार एच पाँच एन एक का संक्रमण लोगों में हुआ। इसका संक्रमण मुर्गियों से मनुष्य में काफी तेजी से फैला। उन्नीस सौ तिरसठ में टर्की पक्षी के माध्यम से वायरस एच सात एन तीन का संक्रमण हुआ। इस तरह बीसवीं सदी में चार बार फ्लू महामारी फैली, जिसमें 1918 का स्पेनिश फ्लू सबसे घातक था। इसके बाद ही फ्लू संक्रमण को अत्यंत गंभीरता पूर्वक लेते हुए इस पर गहन शोध कार्य किए गए। फ्लू विषाणु के विरुद्ध टीके तैयार हो गए हैं, विषाणु रोधी दवाएं आ गई हैं, पर विषाणु के प्रकार या कहें स्ट्रेन में बदलाव हो जाने की वजह से ये बहुत लंबे समय तक कारगर नहीं होती है। इसीलिए प्रतिवर्ष बदले हुए स्ट्रेन के अनुरूप टीके तैयार किए जाते हैं। 21वीं सदी में कुछ और नए तरह के इन्फ्लुएंजा के संक्रमण पाए गए हैं, सार्स, एमईआरएस, निपाह और एबोला आदि। 2002 में चीन से सार्स सार्स यानी सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम नामक बीमारी शुरू हुई। यह कोरोना विषाणु के द्वारा होती है।
इसमें अचानक तेज सिर दर्द, बदन दर्द, बुखार, सर्दी, खांसी और सांस की दिक्कतों के लक्षण प्रकट होते हैं। यह संक्रमण पूरे चीन होते हुए हांगकांग, सिंगापुर, वियतनाम, ताइवान और कनाडा के टोरंटो तक फैल गया। अगस्त 2003 तक 30 देशों ने तकरीबन 8,422 हजार के संक्रमण की रिपोर्ट WHO को भेजी, जिसमें 916 लोगों की मृत्यु हो गई। WHO की सक्रियता, विभिन्न देशों के सरकारों और अधिकारियों के साथ समुचित तालमेल, सांस के रोगियों की शीघ्र पहचान, संपर्क में आए लोगों को चिन्हित कर अस्पताल में अलग रखने, हाथों की सफाई और मास्क आदि के इस्तेमाल से यह संक्रमण नियंत्रण में आ गया। साथ ही स्वास्थ्य कर्मियों के लिए उचित बचाव के साधनों, पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट यानी पीपीई को मुहैया करवाने और शीघ्र ही सभी संक्रमितों की सूचनाएं अधिकारियों को देने से स्थिति में काफी सुधार आया। सबसे आवश्यक कदम अंतर्राष्ट्रीय यात्रा और यात्रियों को नियंत्रित और अलग करना था। 2012 में मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम या MERS का संक्रमण हुआ। यह विशेष किस्म की कोरोना वायरस से शुरू हुआ और पशु पक्षियों जैसे चमगादड़ और ऊंट द्वारा मनुष्यों में फैला। चूंकि सबसे पहले संक्रमण का सऊदी अरब यानी मिडिल ईस्ट में पता चला, इसीलिए इसे मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम और इसके विषाणु को MERS Covid कहते हैं। इसके लक्षण बेहद गंभीर सांस की तकलीफें जैसे तेज खांसी, सांस फूलना, फेफड़ों का संक्रमण, न्यूमोनिया आदि हैं। इसमें मृत्यु दर 35% से भी अधिक थी। सूचना मिलते ही WHO ने इसकी छानबीन शुरू कर दी और इसे लोगों के बीच शीघ्र फैलने वाली प्रमुख घातक बीमारियों की श्रेणी में रखा। 2012 से सऊदी अरब से शुरू होने वाले MERS के मरीजों की सूचना आज भी अधिकारियों को दी जाती है। विश्व में इसकी संख्या 2500 हो चुकी है। विषाणुरोधी दवा रेमडेसिविर का इस पर अच्छा असर पाया गया है। इससे संक्रमण तथा मृत्युदर काफी कम हो गई है। NIPAH virus का संक्रमण उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में मलेशिया के एक गांव सुरगाई में NIPAH के कुछ संक्रमित लोगों से शुरू हुआ, जो संक्रमित चमगादड़ों और सुअरों के संपर्क में आए थे या इनसे संक्रमित फल खा गए थे। फिर मनुष्य से मनुष्य में यह संक्रमण तेजी से फैलने लगा। मलेशिया के एक अनुसंधान समूह ने इस संक्रमण की सूचना दी। इस विषाणु को NIPAH virus कहा गया। यह संक्रमित व्यक्ति के थूक, लार, खून स्राव आदि से संपर्क में आए दूसरे व्यक्ति में फैलता गया। उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे से 2018 तक 701 लोगों में निपाह विषाणु संक्रमण का पता चल पाया है। यह संक्रमण बेहद घातक है। इसमें मृत्यु दर करीब 75% तक है।
इसमें तेज खांसी, सर दर्द, बुखार के साथ बेहोशी और मिर्गी दौरा पड़ने लगता है। मई 2018 में भारत के केरल राज्य में एनआईपीएएच वायरस का संक्रमण चमगादड़ों और इसके खाए फलों से फैला, जिसमें 17 लोगों की मृत्यु की पुष्टि हुई। उस समय पक्षियों के खाए फलों को खाने की मनाही हो गई थी। मलेशिया में संक्रमित सुअरों में पाए गए विषाणु से निपाह वायरस की फ्लू फैली। 1999 में वहां लाखों की संख्या में सुअरों को मार डाला गया। इससे बीमारी के फैलाव को रोकने में काफी मदद मिली। WHO की सक्रियता और सहयोग से एनआईपीएएच नियंत्रण में आ गया है। बचाव के लिए संक्रमित जानवर, पक्षी द्वारा खाए फलों और संक्रमित व्यक्ति के सीधे संपर्क से बचना आवश्यक है। शारीरिक दूरी, मास्क का इस्तेमाल और बार बार हाथ की सफाई जरूरी माना गया। 2014 में WHO ने अत्यंत गंभीर और घातक विषाणु जन्य संक्रमण एबोला वायरस डिजीज के बारे में सूचित किया, जो सबसे पहले सहारा के दक्षिण के अफ्रीकी देशों में पता चला। इसे दक्षिण सूडान के शहर नाजा तथा दक्षिण कांगो की नदी एबोला के किनारे के गांव में पाया गया, अतः उसी के नाम से जाना गया। यह बंदर, गोरिल्ला जैसे जानवरों से मनुष्य में पहुंचा, फिर मनुष्यों के बीच फैलने लगा। कांगो से फैलकर जायर, लाइबेरिया और सिएरा लियोने की ओर फैलता गया। यह जानवरों के खून या हवा अथवा मनुष्य के लार, रक्त या फिर शारीरिक संपर्क से फैलता गया। इसके लक्षण संक्रमण के एक दो सप्ताह में प्रकट होने लगते हैं, जैसे तेज सिर दर्द, गला दर्द, मांसपेशियों के दर्द से बढ़ते हुए शरीर के अंदर या बाहर रक्त स्राव होने लगना। इसलिए इसे एबोला हेमोरेजिक फीवर भी कहते हैं। इसमें खून की कमी, रक्तचाप के घट जाने से मृत्यु हो जाती। यह अत्यंत घातक साबित हुआ और इसकी मृत्यु दर 50 से 90 परसेंट पाई गई। WHO ने 1976 से 2012 तक एबोला के 24 ऐसे प्रकोपों को सूचित किया है, जिसमें 2387 संक्रमित मिले, 1590 की मौत हो गई। दिसंबर 2013 से जनवरी 2016 तक दक्षिण अफ्रीका में पुनः इसका घातक संक्रमण हुआ, जिसमें 28,646 लोग संक्रमित हुए और 11,323 मौतें हुई। 2017-18 और जुलाई 2019 में भी बार बार प्रकोप होने पर WHO ने इसे विश्व स्वास्थ्य आकस्मिकी घोषित कर दिया। अंत में कोविड 19 का परिचय। 21वीं सदी के संक्रमणों की कड़ी में तीसरी है नोवल कोरोना वायरस 2019। ये तीनों वायरस अपने संरचना की वजह से कोरोना मुकुट जैसे कहलाए, परंतु इनमें कई जेनेटिक अंतर हैं। दिसंबर 19 में चीन के हुवेई प्रांत के वुहान शहर से शुरू होकर अत्यंत शीघ्रता से चीन के अनेकों प्रांतों को संक्रमित करते हुए यह एशिया के अंदर और बाहर विश्व के सभी देशों में फरवरी 2020 तक फैल चुका था। फरवरी में ही चीन की सरकार के आंकड़ों के मुताबिक वुहान शहर में ही बयालीस सौ आठ लोग संक्रमित और 1017 लोग मर चुके थे। खोज करने पर पता चला कि यह वायरस चमगादड़ों से फैला है या चमगादड़ों से बिल्लियों में होते हुए मनुष्यों तक फैले हैं। सार्स समूह की बीमारियों में विषाणु सांस, खांसने, छींकने या सीधे संक्रमित व्यक्ति या वस्तु के संपर्क से तेजी से फैलता है। सी ओ वी I D उन्नीस पिछले सार्सों की तुलना में सबसे तेजी से फैलने वाला संक्रमण है। अच्छी बात है कि इसका मृत्युदर पिछले सार्सों की तुलना में कम है। संक्रमित लोगों को इन प्रकारों में रख सकते हैं। एक, लक्षण रहित 80% से ज्यादा लोग जिनकी प्रतिरोधी क्षमता अच्छी है। लक्षण रहित होने के बावजूद ऐसे सभी लोग दूसरों को संक्रमित कर सकते हैं। इसमें कुछ लोगों की बीमारी गंभीर हो सकती है। दो, लक्षण सहित कुपोषित, बुजुर्ग, अन्य बीमारियों जैसे उच्च रक्तचाप, मधुमेह, हृदय, फेफड़ा और अन्य बीमारियों से पूर्वग्रसित लोगों में संक्रमण जल्द ही गंभीर हो जाता है। इन्हें अस्पतालों में भर्ती होने, ऑक्सीजन और कभी-कभी वेंटिलेटर की आवश्यकता पड़ती है। इनमें से कईयों की मृत्यु हो जाती है। कोविड 19 के लक्षण। विभिन्न लोगों में कोरोना के भिन्न-भिन्न लक्षण हो सकते हैं। एक, अस्सी प्रतिशत से अधिक संक्रमितों में किसी प्रकार के लक्षण नहीं होते। ये सभी लक्षण रहित लोग ही ज्यादा संक्रमण फैलाते हैं। ये खुद को स्वस्थ मानकर समाज में घूमते टहलते रहते हैं। बिना जांच के इनकी बीमारी का पता नहीं चलता। दो, कुछ संक्रमितों में हल्का बुखार, खांसी, गले में दर्द या खराश के साथ सांस लेने में थोड़ी दिक्कत। तीन, कुछ लोगों में तेज सर्दी, बुखार, पूरे शरीर, जोड़ों, मांसपेशियों तथा सिर में तेज दर्द। चार, कुछ लोगों में मात्र थकावट और बेचैनी। पाँच, आंखें लाल होकर पानी गिरना, आंखों के चारों ओर की नसों में सूजन और खुजली का होना। छह, कहीं चमड़ी में दाने और फफोले, पैरों में जख्म। सात, उल्टी, दस्त, पेट दर्द, विशेषतः बच्चों में कमजोरी और भूख की कमी। आठ, सूंघने या स्वाद महसूस करने की क्षमता खत्म होना। नौ, सांस में तकलीफ, दम फूलना, न्यूमोनिया तथा हृदय रोग, बेहोशी। इलाज नहीं होने पर मृत्यु तक हो सकती है। दस, एक भ्रामक विश्वास व्याप्त है कि छोटे बच्चों को कोरोना का संक्रमण नहीं होता। छोटे बच्चों में यह बुखार, सांस की दिक्कत ना होकर तेज पेट दर्द, उल्टी, दस्त, हृदय की गड़बड़ी और कावासाकी नाम की गंभीर बीमारी जैसी स्थिति हो जाती है। वयस्कों की तरह बच्चों में भी संक्रमण तेजी से फैलता है।
समय से चिकित्सकीय सहायता मिले तो ठीक, अन्यथा बच्चे की मृत्यु हो सकती है। अनेकों बच्चों में लक्षण दिखते नहीं पर इनके नाक और गले में मौजूद विषाणु आसानी से अन्य लोगों और बुजुर्गों में प्रवेश कर जाते हैं। चूँकि कोरोना के 80 प्रतिशत से अधिक संक्रमितों में कोई लक्षण नहीं होते और ये आसपास लोगों को संक्रमित करते रहते हैं, इनकी पहचान मात्र एंटीजन जांच के द्वारा ही हो सकती है। अतः यह जरूरी है कि सभी लोगों का स्क्रीनिंग टेस्ट विशेषतः जिनका संक्रमितों से संपर्क हुआ हो, की जाए। सभी लक्षण रहित संक्रमितों को जब तक ये संक्रमण रहित ना हो जाएं, अलग रखा जाए ताकि ये समुदाय को और अधिक संक्रमित ना करे। इनके संपर्क में आए सभी व्यक्तियों की खोज, ट्रेसिंग की जानी चाहिए जो कहीं और स्वस्थ लोगों को संक्रमित कर रहे होंगे। यदि संक्रमण के लक्षण हो तो इन्हें अस्पताल में भर्ती करके इलाज करना चाहिए। कोविड 19 के लिए मात्र टेस्टिंग, ट्रेसिंग और आवश्यकतानुसार ट्रीटमेंट तीन टी एस ही उपाय है जब तक इसके लिए कारगर टीका ना आ जाए। पूरे समुदाय की जांच के बाद सभी संक्रमण रहित लोगों को क्वारंटीन के बाद काम करने की आज़ादी होनी चाहिए, उन्हें काम करने देना चाहिए ताकि पूरी अर्थव्यवस्था ठप्प ना पड़ जाए। चूँकि भारत में सही समय पर और सही जनसंख्या में समुचित टेस्टिंग कर लोगों को अलग नहीं किया गया, इसलिए पूरे समाज में सामुदायिक संक्रमण यानी कम्युनिटी स्प्रेड हो चुका है। बिना सही योजना और व्यवस्था किए अचानक तालाबंदी से पूरे देश में अफरा तफरी मच गई, सामाजिक और अर्थव्यवस्था ठप पड़ गई और गंभीर आर्थिक मंदी में देश फंस गया, जिसका सीधा असर पुनः जन स्वास्थ्य और कोविड 19 के रोकथाम पर भी होना ही है। कोरोना के मरीजों को आवश्यकतानुसार हॉस्पिटल में बिस्तर, ऑक्सीजन, लक्षण कम करने की दवाएं और गंभीर मरीजों के लिए वेंटिलेटर उपलब्ध करवाना ही एकमात्र इलाज है। इन संक्रमितों के इलाज में डॉक्टर, नर्स, सफाई, एम्बुलेंस, स्वास्थ्य तथा सहायक चिकित्साकर्मी लगातार व्यस्त हैं। ये लोग आमतौर पर अस्पताल में ही रहते हैं, अपने घर तक नहीं जा पाते कि घरवाले इनसे संक्रमित हो जाएंगे। इनमें अब तक हजारों संक्रमित हो चुके हैं और हजारों स्वास्थ्य कर्मियों की मौत हो चुकी है। अपने परिवार की और खुद की भी देखभाल इन स्वास्थ्य कर्मियों के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। ये लोग अपनी जान की बाजी लगा रहे हैं। इसके लिए समाज, राज्य और केंद्र सरकारों को आगे बढ़कर जिम्मेदारी लेनी चाहिए। दुनिया के प्रत्येक देश में स्थित डब्ल्यू एच ओ के केंद्रों और इनकी सरकारों की सतर्कता, सक्रियता, आपसी सहयोग से ये विषाणुजन्य संक्रमण नियंत्रण में रहते हैं। पर बीच-बीच में कई कारणों से संक्रमण बढ़ने की सूचना आती रहती है। इन पर लगातार शोध चल रहे हैं। जब तक इनके विरुद्ध बिल्कुल सटीक टीके या विषाणु रोधी दवाइयां नहीं बन जाती, तब तक शारीरिक दूरी, बाहर निकलते ही हमेशा मास्क का प्रयोग और बार-बार हाथ की सफाई ही संक्रमण को रोकने का मंत्र है। हमेशा याद रखने की जरूरत है कि 1918 का अत्यंत घातक एच वन एन वन विषाणु कहीं गया नहीं बल्कि हमारे साथ ही है। आज भी मौसमी इन्फ्लुएंजा के रूप में हर एक साल प्रकट होता है।
इसमें प्रतिवर्ष विश्व में दो लाख पचास हजार से पाँच लाख कम प्रतिरोधी क्षमता वाले व्यक्तियों की मौत हो जाती है। मानव इतिहास में अब तक करीब एक अरब लोगों से ज्यादा लोगों की मृत्यु इससे हो चुकी है।